हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी के लिए मैं एक क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ जो आपको कहीं भी किसी भी एग्जाम में मिल सकता है। अनुच्छेद बोले तो पैराग्राफ, ठीक है। पैराग्राफ इंग्लिश में भी आते हैं, हिंदी में भी आते हैं। आपके सामने मैं यहाँ हिंदी का पैराग्राफ या सॉरी कहें अनुच्छेद लेके आया हूँ। देख लेते हैं इस पैराग्राफ और या अनुच्छेद को हम कैसे पढ़ते हैं, कैसे इसके क्वेश्चन होते हैं, कैसे हमें समझ रखनी चाहिए ताकि हमारा पैराग्राफ के या अनुच्छेद के क्वेश्चन हमारे पूरे के पूरे सही जाएँ। बहुत ही ईजी होता है, बस इसको ध्यान से पढ़ना है हमें। जो चार या पाँच क्वेश्चन हमारे आते हैं वो एकदम से हमारे पूरे पूरे नंबर हमें दे सकते हैं, लेकिन पढ़ना इसे अच्छे से केयरफुली पढ़ना है। कैसे इसके क्वेश्चन करने हैं आपको मैं बताऊंगा। इसके आंसर जो है आपको यहीं में छुपे हुए रहते हैं। हो सकता है कोई आंसर आ, कोई क्वेश्चन आपको बाहर से ए, या सॉल्व करने को या अपनी समझ से हल करना पड़े, लेकिन सारे आंसर जो है क्वेश्चनों के, प्रश्नों के इसी में, इस पैराग्राफ में, इस अनुच्छेद में दिखाई आपको देंगे। देखो कैसे उन्हें ढूंढना है, बस ये आपको आना चाहिए। ये आपके जेएनवी एग्ज़ाम में, नवोदय के एग्ज़ाम में, या आपके विद्याज्ञान एग्ज़ाम में, या आने वाले कोई और एग्ज़ाम जब आप बड़ी क्लास में जाएंगे वहाँ भी आपको अनुच्छेद पैराग्राफ सॉल्व करने को मिलेगा। तो अभी से सीख लेंगे तो अच्छा रहेगा। और वीडियो के नीचे कमेंट करके आप ज़रूर बताया करो, सर मुझे समझ में आया, मुझे अच्छा लगा, या कोई भी डाउट हो तो आपको मुझे ज़रूर से ज़रूर पूछना है। वीडियो अच्छा लगा हो तो फिर अपना जो है कमेंट ज़रूर करा करो भाई। चलिए देख लेते हैं अनुच्छेद वन है। पैराग्राफ पढ़ने से पहले, अनुच्छेद पढ़ने से पहले एक बार क्वेश्चनों की तरफ नजूर नज़र जरूर डाल लें, क्वेश्चन कैसे हैं। चलिए देख लेते हैं हमारे क्वेश्चन कैसे हैं भाई। सबसे पहले सिक्स क्वेश्चन पे आएंगे, सदाचारी का प्रथम लक्षण है, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखेंगे और हमारे दिमाग में भी रहेगा कि भाई सदाचारी का प्रथम लक्षण आए तो क्वेश्चन नंबर छः उससे पूछा गया है। और फिर सातवां कैसा है, निम्नलिखित में से कौन सा गुण सदाचारी का नहीं है। यहाँ सदाचारी के गुणों की बात की गई है। यदि कहीं कोई लाइन में गुण बताए तो हम समझेंगे कि वो क्वेश्चन सात का आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ में सदाचारी खाली स्थान सबके प्रियजन बन जाते हैं, तो देखेंगे भी, भी कौन सा जो लाइन है उसमें प्रियजन वाली बात हो रही है। देखो मैं आपको बताऊंगा एक बार, आपको यहाँ क्वेश्चन मैं आपको पढ़ने दे रहा हूँ बस। कैसे व्यक्ति सच, सच्चे सदाचारी कहलाते हैं, ठीक है। सच्चे सदाचारी वाली बात आएगी तो हम सोचेंगे कि क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर है। आग का अंदर गांठ का पूरा होना, इसका आपको सही अर्थ भी बताना। चलो अब आ जाते हैं अनुच्छेद पे, पैराग्राफ पे। सदाचार के कुछ सामान्य नियम हैं। सत्यवादिता सदाचारी का प्रथम लक्षण है। देखो भाई, पहली लाइन में ही पहले क्वेश्चन का जवाब आपको मिल गया है। ऐसे देखो, सदाचारी का प्रथम लक्ष्य लक्षण क्या है भाई, सत्यवादिता। देखो अभी पहली लाइन में मैंने बोला था ना, क्वेश्चन पढ़ लोगे आंसर एक बार में ही आपको ऊपर दिखने लगेगा।
चलो पहला हो गया, सदाचारी व्यक्ति कभी अपने जीवन में झूठ को स्थान नहीं देते हैं। वे अपने परिश्रम की कमाई खाते हैं, उनका जीवन सादा और विचार उच्च होते हैं। ठीक है, वे सांसारिक भोगों भोगों से कोसों दूर रहते हैं। सदाचारी व्यक्ति कभी अपना समय व्यर्थ नहीं करते, उनका जीवन नियमित एवं संयमित होता है। वे किसी काम को कल के सहारे नहीं छोड़ते हैं, वे अपना काम स्वयं करते हैं जहाँ तक संभव हो। प्रत्येक व्यक्ति के साथ मधुर व्यवहार करते हैं। ठीक है, इससे वे सबके प्रियजन बन जाते हैं। ठीक है, देखो ये प्रियजन क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है, सबके प्रियजन बन जाते हैं। सदाचारी व्यक्ति प्रत्येक व्यक्ति के साथ मधुर व्यवहार करते हैं। क्या करते हैं भाई? सबके साथ मधुर व्यवहार करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ ये रहा आपका। ठीक है, और कौन सा गुण सदाचारी का नहीं होता है भाई? तो ये गुणों की बात यहाँ पे है, तो यहाँ पे ये सात का भी देख लेते हैं। तो ऐसो आराम का जीवन नहीं जीते हैं सदाचारी जो लोग होते हैं। ठीक है, ये देखो आगे आएगा, ईश्वर की पूजा अर्चना भी सर्वोपरि सदाचार में आता है। सदाचार अपने इंद्रियों को वश में रखते हैं। क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, निंदा आदि सदाचार के दुश्मन हैं। जो इन्हें त्याग देते हैं वही सच्चे सदाचारी हैं। ठीक है, तो इन्होंने क्या त्याग दिया? ऐसो आराम त्याग दिया, तो ये सदाचारी है ना, ये नहीं आएगा। बाकी सादा जीवन उच्च विचार रहेगा, नियमित संयमित जीवन, संयमित जीवन, परिश्रम की कमाई, ये सब सदाचारी व्यक्ति के गुण हैं। लेकिन ये जो ऐसो आराम है ये नहीं है, ये भाई गलत है। सदाचारी व्यक्ति ऐसा नहीं करते हैं, वही सच्चे सदाचारी हैं जो देखो है ना, क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, निंदा आदि सदाचार के दुश्मन है, जो इन्हें त्याग देते हैं वही सच्चे सदाचारी कहलाते हैं। सदाचार के अभाव में धन, संपत्ति, वैभव या अन्य उपलब्धियां निरर्थक है। यदि आप में सदाचार नहीं है, अच्छा मन नहीं है, तो आपके पास धन हो, संपत्ति हो, वैभव हो, ऐसो आराम हो, ये सब बेकार है भाई। कहा भी गया है कि सदाचार के अभाव में विद्या और धन अंधे हैं, है ना। ऐसा धन, ऐसी विद्या संसार के लिए हानिकारक है। आँख का अंधा और गांठ का पूरा, ये देखो ये वाला क्वेश्चन आ गया भाई, आँख का अंधा और गांठ का पूरा। इसमें का मतलब है आँख से भाई मूर्ख है, दिखाई दे रहा नहीं रहा, अच्छाई बुरा, अच्छाई का बुराई का कोई पता नहीं है, लेकिन पैसा है लेकिन उसको अच्छाई बुराई समझ में नहीं आ रही, उसका अर्थ ये रहा। क्वेश्चन नंबर दस मिल गया भाई, ये रहा भाई आपका आँख का अंधा और गांठ का पूरा। क्वेश्चन नंबर नौ रह गया भाई हमारा, कैसे व्यक्ति सच्चे सदाचारी कहलाते हैं, ये रहा भाई ये वाला क्वेश्चन।
ये रहा क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, निंदा, ये देखो सदाचार के दुश्मन है, जो इन्हें त्याग देते हैं वही सच्चे सदाचारी कहलाते हैं। क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, निंदा आदि का त्याग करने वाले लोग ही सच्चे सदाचारी कहलाते हैं। हो गए ना भाई पूरे, बहुत इजी ये आपका अनुच्छेद था, पैराग्राफ था। आप क्वेश्चनों को एक बार पढ़ लें, एक से दो बार पढ़ लें, फिर पैराग्राफ पढ़ें तो आपको पूरी सीधी सीधी लाइन आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी, है ना भाई। बहुत इजी। उम्मीद करता हूँ ये जो पैराग्राफ है, ये जो अनुच्छेद है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसके लिए मैं आपको चलो एक मुहावरा देता हूँ, ईद का चांद होना, ईद का चांद होना, इसका आपको मुझे अर्थ बताना है। क्या आपको इसका पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि सर इसका मतलब ईद का चांद होना, इसका मतलब ये होता है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करा करो, मुझे पता चलता है, ठीक है। तो वीडियो को ऐसे ही देखते रहें और आपके लिए मैं अच्छे अच्छे वीडियो विद्या ज्ञान एग्ज़ाम के लिए और अन्य आपकी एग्ज़ाम मेधावी होती है उनके लिए लेके आऊँगा। सभी को बेस्ट ऑफ लक मेरी साइड से।